सलाम आलेकुम मैं हुस्तार एहसेन अपिरल्ला पटेल कॉंपलेक्स निंबर का लेक्चर चल रहा था उसको कंटीन्यू करते हैं A complex number can be represented on the graph which representation is known as argan diagram argan diagram क्या होती है जनार यह हमारे पास एक vector है जो करेप्रेजेट कर रहा है complex number को x plus y iota यह x-axis यह y-axis x-axis पे हम real part show करते हैं y-axis पे हम imaginary part show करते हैं इसलिए हम इसको y-iota करें अगर यह complex number x plus y-iota है तो यह point x,y बनेगा जबकि theta को हम argument of z कहते हैं angle with the x-axis यह base बनेगा x यह perpendicular बनेगा y ठीक अगर मैं r suppose कर लूँ magnitude के बराबर under root x square plus y square तो sin theta होता है जनाब perpendicular upon hypertunes जो कि हो जाएगा y upon r यहां से y मिला मुझे r sin theta अगर मैं cos theta की बात करूँ तो cos theta होता है base upon hypertunes x upon r यहां से मुझे x मिलेगा r cos theta ऐसा ही नो कि tan theta होता है perpendicular upon base तो y upon x तो theta निकालने का तरीका tan inverse y upon x ठीक तो जनाब यह तो हुई r गंडाई नाँ तो अगर मुझे coordinate system देखना है तो Cartesian coordinate system हमारे course में मादूद है Cartesian coordinate system क्या होता है किसी भी point की value मैं from right to left या top to down बताना चाहूं तो ऐसे system को Cartesian coordinate system क्याते है कि अगर मुझे यहां से यहां जाना है तो मैं यहां से यहां जाओंगा फिर यह जाओंगा कि हम यहां से यहां जाओंगा फिर यह जाओंगा तो इस system को Cartesian coordinate system क्याते है जबके अपनी इनिशेल पोजिशन से कहीं जाने के लिए मैं एंगल का इसक्वाल करूँ और उस तर्ड डिरेक्ट डिस्प्लेस्मेंट करूँ तो ऐसा सिस्टम कहलाएगा पोलर कॉर्डिनेट सिस्टम कि ये चीज मुझे से कितना दूर है और कितने एंगल पर है इसको हम कहते हैं पोलर कॉर्डिनेट सिस्टम चनाब अगर किसी ने पोलर कॉर्डिनेट सिस्टम से कार्टिशन कॉर्डिनेट सिस्टम में जाना है एक्स बरावर होता है आर कॉर्स थीटा के और य बरावर होता है आर साइन थीटा के और अगर हमें Cartesian से polar convert करना है तो R बराबर होता है under root x square plus y square के और theta बराबर होता है 10 inverse y upon x के जो के हम यहाँ पर पहले देख चुके हैं जणाब हमारे पास complex number था x plus y iota तो इसकी complex form बनेगी x की जगा र cos theta y की जगा पर r sin theta तो जणाब इन गौनों में r common है cos theta plus iota sin theta cos theta plus iota sin theta को short form में लिखा जाता है cis theta c i s theta तो कर जगा लिखा है cis pi by 4 that means it is a short form of cos pi by 4 plus iota sin pi by 4 फॉर जबर तो मारे पास question है 1 plus under root 3 iota तो इसमें x बराबर है 1 की y बराबर है under root 3 की r होता है under root x square plus y square x की value y की value जणाब इसको solve करके r i r 2 की बराबर तो theta बराबर होता है 10 inverse y upon x ये value आएगी जणाब pi by 3 calculator से रिकाल लहीं sin pi by 4 than 1 upon root 2 तो जणाब 3,5 pi by 4 has been converted in the form of 3 upon root 2,3 upon root 2 करतें है फर्दर टोपिक, नेक्स वीटियू.